भारत के Ambedkar अनुयायी संगठनों को ये बात समझ में आ रही है कि जब तक सभी Ambedkar अनुयायी एक साथ एक प्लेटफॉर्म पर बिना किसी शर्त के साथ नहीं आएँगे, तब तक बाबा साहब Ambedkar जो बड़ी मेहनत से हमको देकर गए हैं, उसको बचाने की बात तो दूर, हमारे बचने के भी लाले पड़ जाएँगे। इसलिए WE THE PEOPLE, हम भारत के लोग सभी से ये निवेदन कर रहे हैं और इसी सिलसिले में रोहतक हरियाणा का जो जिला है वहाँ बीते रविवार को एक सभा हुई, जिस सभा में हरियाणा के बाकी जिलों के काफ़ी सक्रिय लोग आए, जिनका एक विचार, एक मत था कि सभी लोगों को अब बिना किसी शर्त के एक ही जगह आ जाना चाहिए, चाहे वो धार्मिक क्षेत्र में काम करते हैं, चाहे राजनीतिक क्षेत्र में काम करते हैं, चाहे सामाजिक क्षेत्र में काम करते हैं, और भारत की तरक्की को आगे निश्चित करना चाहिए।
हमारे साथ है आदरणीय कर्मवीर सिंह बौद्ध जी, जिन्होंने अपना पूरा जीवन हमेशा बुद्ध भगवान बुद्ध के बारे में और बाबा साहब के बारे में लगाया है। इनकी पत्नी, इनका पूरा परिवार लगा रहता है। कर्मवीर सिंह जी, क्या कारण है कि जो सभी लोग हैं वो एक साथ इकट्ठे नहीं हो रहे हैं?
नहीं, आज जो है ना हम रोहतक के हरियाणा के अंदर जो है ना सभी संगठनों की एक मीटिंग बुलाई है और प्रयास है कि सारे संगठन जितने भी सामाजिक संगठन हैं वो एक प्लेटफॉर्म पर आए। इसका कारण यही है कि जो राजनेता हैं, हमें तो कहते हैं संगठित हो जाओ, संगठित हो जाओ, राजनेता इकट्ठे नहीं हो पा रहे, इसलिए हमने एक प्लान बनाया है कि भी हम सारे अपना निजी इंटरेस्ट छोड़कर एक, एक प्लेटफॉर्म पर आए और एक प्लेटफॉर्म पर आएँगे तो एक ताकत बनेगी, एक ताकत बनेगी तो हमारे जो संवैधानिक अधिकार हैं, बाबा साहब की विचारधारा, बुद्ध की विचारधारा, ज्योतिबा फुले की विचारधारा को जो है ना हम घर घर तक लेके जाएँगे और कोशिश करेंगे कि भी जो है ना सभी सामाजिक संगठन जो है वो एक प्लेटफॉर्म पर आए ताकि हमारे संवैधानिक अधिकारों की हम रक्षा कर सकें।
तो जो एक इकट्ठा नहीं होना चाहते हैं उनको क्या करना चाहिए उनके साथ?
नहीं, जो, जो संगठन जो है ना इस तरह से जो है ना अपना प्लेटफॉर्म बनाए बैठे हैं जिनका कोई आधार नहीं है, तो उन संगठनों को हमें छोड़ना चाहिए। और क्योंकि उन संगठनों का कोई भी रिजल्ट बाहर नहीं आ रहा, केवल जयंती, छोटी मोटी जयंती मनाते हैं और चले जाते हैं। और जब तक हम राष्ट्रीय लेवल पर एक संगठन मिलकर नहीं बनाएँगे, हम अपने अधिकारों की लड़ाई नहीं लड़ सकते।
तो ये नेता लोग क्यों अलग-अलग संगठन बना के रहते हैं, क्या कारण है?
नहीं, आने वाले समय में इस प्रकार का प्रयास है कि ये जो संगठन बनाने जा रहे हैं ये जो उन नेताओं से मिलेगा और उनको आह्वान करेगा कि भी आप लोग जो है ना इकट्ठे क्यों नहीं हो पा रहे, तो जब हमारी ताकत बनेगी तो नेताओं को इकट्ठा करने में भी हम सक्षम होंगे।